कुछ तिनों पहले की बात है एक गाउं जंगल के करीब बसा हुआ था जंगल के करीब बसे हुए होने की वज़ा से वहां की जंगली सुवर अक्सर उस गाउं में घुश जाया करते थे और गाउं वालों के खेतों को नुकसान पहुचाया करते थे बाई ये जंगली सूरों का अतंक तो अब बढ़ताई जा रहा है हमें इन्हें रोखना होगा नहीं तो ये हमारी सारी खेती यूही बरबाद करते रहेंगे हाई मेरे पास एक परकीव है क्यों न हम उस रास्ते पर एक लोहे की बाड़ बना दें जहां से अक्सर जंगली जानवर गाओं में घुशते हैं अरे मुरारी भाई तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है क्या नहीं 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 हमारे पास इतना पैसा नहीं है जो हम बाड़ बनवाएं मेरे पास एक आसान रास्ता है इन जंगली जानवरों को सबक सिखाने का फिर रात होने पर कालिया एक तर्बूच में गोला बारूद भर कर उस रास्ते पर रख देता है जहां से अक्सर जंगली जानवर गाओं में आया करते थे और एक पेड़ के पीछे जाकर छुप जाता है अब मज़ा आएगा जंगली सुवर अब तुझे मज़ा चखाऊंगा फिर थोड़ी देर इंतजार करने के बाद जंगल से एक हथिने निकल कर उस रास्ते पर आती है रास्ते में तर्बूच देख कर वो खोश हो जाती है अरे अरे नहीं नहीं ये ये तर्बूच तो मैंने जंगली सुवर के लिए रखा था ये ये हथनी कहां से आ गई मुझे मुझे इसे रोखना होगा फिर वो हथनी की ओर दोड़ता है लेकिन उसके वहाँ पहुचने से पहले ही वो हथनी उस तर्बूच को खा लेती है तर्बूच खाते ही उसके मुँँ में जोरों का विस्फोट होता है और हथनी का मुँँ बुरी तरह से जखमी हो जाता है हतनी दर्ड के मारे जोर-जोर से चिलाने लगती है और इधर-उधर भागने लगती है उसे कुछ समझ में नहीं आता कि वो क्या करे उसकी चिंगार सुनकर कुछ गाउवाले भी वहां पहुँच जाते है अरे कालिया भाई इस हतनी को क्या हुआ इसका मुँ तो बुरी तरह से जख्मी हो गया है ऐसा कैसे हुआ इसके साथ अरे भाई जंगली सुरों को समझ सिखाने के लिए मैंने एक तर्बूज में विस्फोटक भर कर रखे थे लेकिन ये हतनी पता नहीं कहा से आ गई और तर्बूज खा गई और इसके मुँ में विस्फोट नोगया ये तो बहुत बुरा हुआ भाई हमारे गाउं में सद्यों से इन हाथियों को पूजा जाता है और आज हमने उसी पूजनी हाथी की ये क्या दुर्दशा कर दी भाई एक तरफ तो हम एक जानवर की पूजा करते हैं और दूसरी तरफ उन चंगली सूरों को जान से मारने की कोशिश करते हैं उन भी जुबानों को भी तो भगवान ने ही बनाया है तुम सही कहते हो भाई लगता है इसी सोच के कारण भगवान ने हमारी पूजा सुईकार नहीं की फिर वह हतनी दर्द में तडपती तडपती जंगल के अंदर चली जाती है उसकी चीक पुकार सुनकर एक चुडैल की नजर उस पर पड़ती है अरे इस हतनी को क्या हुआ इसका मों तो बुरी तरह से जखमी है फिर वह चुडैल उड़ती हुई उस हतनी के पास जाती है हतनी उस चुडैल को देख कर डर जाती है अरे डरो नहीं मैं तुम्हें नुकसान नहीं पहुचाना चाहती ये तुम्हारे साथ क्या हुआ? फिर हतनी उसे पूरी बात बताती है अच्छा, तो ये सब इन इनसानों की कर्टूत है मुझे तो पहले ही इन इनसानों पर भरोसा नहीं था मैं तुम्हारे जखमों को तो ठीक नहीं कर सकती लेकिन एक उपाय है जिससे तुम्हारी पेडा कुछ कम जरूर हो सकती है तुम पास में बनी नदी में चली जाओ नदी के पानी से तुम्हारी जलन कुछ कम हो जाएगी फिर हतनी चुरेल की बात सुनकर गाउं में बनी नदी की ओर चली जाती है सभी गाउवाले भी उस हतनी को देखने के लिए उस नदी के किनारे इकटा हो जाते हैं वो बिचारी हतनी नदी के बीचों बीच जाकर खड़ी हो जाती है भाई हमें इस हतनी की मदद करने चाहिए क्या पता हमारी मदद से ये ठीक हो जाए फिर दो गाउवाले हाथी पर सबार वो कर नदी के अंदर जाते हैं दूसरे हाथी अपनी सून की मदद से उस हतनी को नदी से बाहर निकालने की कोशिश करने लगते हैं लेकिन कोई फाइदा नहीं होता हतनी जख्म के कारण बहुत कमजोर हो चुकी है अरे बिल्लू भाई लगता है अब कोई फाइदा नहीं है ये बहुत कमजोर हो चुकी है तेरा भाई इसके पेट की ओर तो देखो लगता है ये गर्ब से है हाँ भाई बिल्लू तुम सही कहते हो ये तो गर्ब से है लेकिन हम क्या कर सकते हैं तभी हतनी के गर्ब से होने की बात नदी के खिनारे खड़े गाउवालों को पता चलती है अरे सुश्मा तुमने सुना ये बेचारी हतनी तो गर्ब से है हाँ बेहन इस बेचारी हतनी के साथ तो बहुत बुरा हुआ लेकिन हम गाउवाले इसके बच्चे को कैसे बचाए भाई पानी बहुत गहरा है और लगता है अभी बच्चे के जन्म का समय भी नहीं आया है हम इसके बच्चे को नहीं बचा सकते तब ही ये सब बाते वहाँ पेड़ पर बैठी चुडैल को पता चलती है अरे ये क्या इसके पेड़ में तो बच्चा भी है मुझे इसकी मदद करनी होगी फिर जैसे ही चुडैल पेड़ की छाओं से बाहर निकलती है और सूरज की रोशनी से जल उठती है अरे नहीं ये क्या मैं तो भूली गई मैं सूरज की रोश्णी में बाहर नहीं निकल सकती क्या करूँ? इसकी मदद कैसे करूँ? हे भगवान मैं मानती हूँ मैं धर्म के रास्ते पर कभी नहीं चली इसलिए मैं चुडैल बनकर इसकी सजा भुगत रही हूँ लेकिन आज मुझे इस हत्नी के बच्चे को बचाने के लिए आपकी मदद की जरूरत है मैं सूरज की रोश्णी में बाहर नहीं निकल सकती कृपा करके मेरी मदद कीजे ये गाउं वाले इस हत्नी की कोई मदद नहीं कर पाएंगे ये भगवान अब आप ही कोई चमतकार कीजे वहीं दूसरी तरफ हत्नी बेहोश होने लगती है और धीरे धीरे पानी में डूबने लगती है अरे भाई जल्दी ही कुछ करना होगा नहीं तो इस हत्नी के साथ साथ इसका बच्चा भी मर जाएगा लेकिन हम इसकी मदद पैसे करे भाई हम इनसान अब इसकी कोई मदद नहीं कर सकते फिर बिल्लू और हीरा हात्यों की मदद से उस हत्नी को पानी से उपर रखने की कोशिश करने लगते है लेकिन कोई फायदा नहीं होता वो हथिनी पानी में और डूबने लगती है ये सब देखकर कालिया को बहुत दुख पहुचता है क्योंकि ये सब उसी की वज़ा से हो रहा होता है ए भगवान ये सब मेरी वज़ा से हुआ है मैंने ही आपके बनाए हुए जीब को मारने की कोशिश करी थी मैं भूल गया था कि आपके बनाए हुए प्रत्येक जीव में आपका वास होता है मुझे अपनी गलती सुईकार है भगवान मुझे मुझे माफ कर देजिए मेरे किये की सजा इस भतिनी के बच्चे को मत दीजिए अब आप ही कुछ कीजिए भगवान हम इंसान इसकी बदद नहीं कर पा रहे है नहीं कर पा रहे है तभी जोर जोर से हवाई चलने लगती है काले बादल सूरच को अपनी आगोश में ले लेते हैं और दिन में ही अंधेरा हो जाता है अरी पहन ये अभी तो दिन था ये अचानक से दोपहर में रात केसी हो गई? ये भगवान आपकी लेला प्रमपार है तब ही गाउवालों को डराबनी डराबनी आवाजे आने लगती है और वो चुडैल बाहर निकल आती है और नदी के उपर उड़ने लगती है अरे मर गए रे ये चुडैल कहां से आ गई? ये तो दिन में बाहर नहीं निकल सकती थी परन तु आज कैसे आ गई? भाई तु देख नहीं रहे हो आज दिन में ही अंधेरा हो गया है ये सब उपर वाले की लीना है इस चुडैल को स्वायम भगवान ने भेजा है ताखी वो इस हतनी की मदद कर सके फिर वो चुडैल नदी के अंदर चली जाती है तभी वो हतनी भी दम तोड़ देती है और पानी में डूट जाती है अरे बिल्लु भाई, हतनी ने तो अपने प्राह त्याग दिये अब इसके बच्चे का क्या होगा? तभी पानी में से चुडैल बाहर निकलती है उसकी गोद में एक हाथी का बच्चा होता है सब गाउवाले उस हाथी के बच्चे को देख कर खुश हो जाते हैं फिर वो चुडैल उस बच्चे को किनारे पर रख देती है और वहां से चली जाती है तभी वो काले बादल भी हट जाते हैं और वापस से दिन हो जाता है फिर सब गाउवाले उस हाथी के बच्चे को बहुत सारा प्यार देते हैं और उसका पालन पोशन करने लगते हैं और भगवान से माफी मांगते हैं हे भगवान आज के बाद हम किसी भी जीव को कोई हानी नहीं पहुचाएंगे सब जीव आपके ही बनाए हुए हैं हम अब से किसी को भी हानी नहीं पहुचाएंगे